तो रक्षत जेल में शामिल जोधपूर के सेंट्रल जेल में अब बंदियों पर 24 घंटे तीसरी आंख यानी CCTV कैमरे से नजर रखे जाएगे अब बंदि अगर जेल में कोई आवांशित हरकत या घटना करते हैं तो वो तीसरी आंख की नजर से बच नहीं पाएंगे जेल प्रसाशन ने इसके लिए कंट्रोल रूम स्थापत किया है जहां 25 घंटे जेल प्रहरी CCTV कैमरे की मदद से हर बैरिक में बंदियों की गतिविधियों पर नजर रखेंगे इसके लिए फिलहाल 127 CCTV कैमरे लगाए गए हैं कोल 137 कैमरे लगने हैं इसमें जेल में मुबाइल मिलने मारपीड जैसी घटनाओं पर भी अंकुष लग सकेगा चोतपुर के सेंट्रल जेल देश में तिहाड के बाद सबसे स्रुक्षिद जेलों में शुमार मानी जाती है लेकिन पिछले कुछ सालों में जेल में बंदियों के पास मुबाइल मिलने से जेल में बंदियों के बीच गैंग वार और मारपीच जैसे खटनाय लगातार सामने आ रहे हैं हारा कि इससे पहले जेल प्रसाशन की ओर से जेल में जामर भी लगाए गए थे लेकिन ये विवस्था कारगार साबित नहीं हुए इसके बाद भी जेल में मुबाईल मिलने की खटनाय लगातार सामने आती रही